Hello friends, welcome back my YouTube channel. दोस्तों कैसे हो आप लोग, आशा करता हूँ अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में जो हमारे पास multimeter होते हैं इसको हम कैसे चला सकते हैं लॉन्ग टाइम तक ये जानेंगे और किस तरीके से इसका यूज करना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं ये वीडियो। तो दोस्तों ये जो आपके सामने multimeter रखा हुआ है इसको लगभग मैं तीन से चार साल पहले लिया था, ठीक है, तीन चार साल पहले लिया था और जो कि अभी तक हमारा चल रहा है 2023 तक चल रहा है, लेकिन अभी तक इस multimeter में कोई भी प्रॉब्लम हमें देखने को नहीं मिली। और दोस्तों उसी एक्सपीरियंस को मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा किस तरीके से हमने इसका यूज किया था और क्या क्या सावधानी हमने रखी थी जो हमारा multimeter अभी तक चल रहा है। फ्रेंड्स उस समय मैंने इसको एक सौ पाँच रुपये में ख़रीदा था। तो ये छोटी सी टिप आपके multimeter को ख़राब नहीं होने देगी और बाकी आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस भी दे देगी और थोड़ा सा आपका नॉलेज फ्रेंड्स बढ़ जाएगा इस चीज़ से, ठीक है। तो दोस्तों आप भी कोई चीज़ रिपेयर कर रहे हैं, ठीक है, तो रिपेयर करने से पहले आप, आपको अपने माइंड को शांत रखना होता है, ठीक है। आपको जो दिमाग है फ्रेंड ठंडा होना चाहिए। जब इस काम को कर रहे हैं तो आपको एक एक चीज़ सही सही से देखनी पड़ती है, जिसके वजह से आपका जो दिमाग है फ्रेंड्स वो ठंडा होना ज़रूरी है, नहीं तो आप कहीं का कहीं कर देंगे और कहीं का कहीं कर देंगे, रिपेयर होने की जगह वो ख़राब हो जाएगा। इसलिए जब भी आप इस काम को करें इलेक्ट्रॉनिक repairing वगैरह का, तो अपने माइंड को पहले शांत कर ले, ठंडा कर ले, उसके बाद इस काम को करें। तो फ्रेंड्स हमारे पास जो multimeter ये वाला, तो इसको हम कैसे यूज़ करते थे जो कि हमारे इतने लंबे समय तक चल चुका है और अभी भी आगे चलेगा। दोस्तों आप लोग क्या करते हैं कभी कभार, जैसे आपको कोई वोल्टेज चेक करना होता है, ठीक है, अभी मान लीजिए हम कोई वोल्टेज चेक कर रहे हैं, यहाँ पर हमने लगा दिया बीस वोल्ट पर, ठीक है, हमारे पास ये बैटरी है, हम इसे चेक कर रहे हैं कि इसके अंदर कितने वोल्ट हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ देख सकते हैं हमें सेवन वोल्ट यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। फिर आप लोग क्या करते हैं, इस चीज़ को ऐसे छोड़ देते हैं, जैसे मान लीजिए किसी पीसीबी में आप लोगों ने वोल्टेज चेक कर लिया, ए डी सी को चेक कर दिया आपने, ठीक है, डीसी चेक करने के बाद इसको ऐसे छोड़ देते हैं, फिर थोड़ा सा दिमाग बढ़ाते हैं कि आप इसको यहाँ पे चेक करना है या फिर इस वोल्टेज को यहाँ पे चेक करना है, और ये आपका सेट रहता है यहाँ डीसी पे बीस वोल्ट पर, और आप इसको डायरेक्ट लगा देते हैं पीसीबी में जहाँ वोल्टेज आ रहे होते हैं दो सौ बीस या उससे ज़्यादा आ रहे होते हैं फ्रेंड्स एसी लाइन, आप वहाँ पे इसे टेस्ट कर देते हैं, ठीक है, जिसके वजह से क्या होता है कि जो हमारा multimeter धीरे धीरे प्रॉब्लम क्रिएट करता है और जो आपको multimeter फ्रेंड्स वो ख़राब होने के चांसेस बन जाते हैं, ठीक है। तो जब भी आप लोग ऐसा करें तो अपने माइंड को शांत कर ले कि आपको क्या चेक करना है वो ध्यान रखना है, ठीक है। मान लीजिए कहीं वोल्टेज आ रही है, कोई पीसीबी है, ठीक है, उसमें वोल्टेज आ रहे हैं बारह वोल्ट तेरह वोल्ट वोल्टेज आ रहे हैं, और आपका ये सेटअप बजर पर, जैसे मान लीजिए आपकी आपने कोई कंटिन्यूटी चेक करी, ठीक है, उसके बाद आपने पीसीबी के अंदर लाइन दे दिया, अब वहाँ पर आपको चेक करने हैं बारह तेरह वोल्ट या फिर उससे अपर करने हो डीसी में, ठीक है, या फिर एसी में, तो आप लोग क्या करते हैं इसे सेट करना भूल जाते हैं, आपके दिमाग से उतर जाता है और आप लोग ऐसे चेक कर डालते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है इसके अंदर गलत फ्रेंड्स करंट पहुंच जाता है, ठीक है, जिसके वजह से ये जो हमारा multimeter है प्रॉब्लम क्रिएट करता है। और फ्रेंड्स काफ़ी हद तक तो ऐसे भी होता है कि थोड़ा बहुत multimeter हमारा रिपेयर हो सके, लेकिन इसके अंदर जो कंपोनेंट फ्रेंड्स आ रहे हैं आगे से वो ऐसे हैं जो कि एक बार ख़राब हो गया तो आपका रिपेयर होने का ही नहीं है।
ठीक है। तो दोस्तों जो आपके पास multimeter है, जब उसको यूज़ करें तो ये देख लीजिए पहले किस पे हमने सेट कर रखा है और हमें क्या चेक करना है। आप लोग कभी कभार क्या करते हैं, जो हमारा ट्रांसफार्मर होते हैं कुछ इस तरीके के, तो इसके अंदर हमें एसी वोल्ट देखने को मिलते हैं। कई भाई ऐसे कहते हैं कमेंट में, सर जी इसके अंदर डीसी मिलती है, ठीक है। तो इसके अंदर डीसी नहीं मिलती फ्रेंड्स, एसी मिलती है, क्योंकि यहाँ से जो एसी वोल्टेज आ रहा है बस उसका यहाँ पे बीच में मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है और उससे इन वायरों के अंदर एसी वोल्ट आ रहा है। इसको डीसी में कन्वर्ट करने के लिए हमें डायोड का ब्रिज रेक्टिफायर बनाना पड़ता है और उससे फिर हमारा डीसी आउटपुट होता है। और आप में से कई भाई ऐसे होते हैं जो इस एसी को एसी की जगह चेक करने की जगह डीसी पर चेक कर देते हैं, जिसकी वजह से भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है, ठीक है। यदि आप एसी की जगह डीसी चेक कर देंगे तो भी आपकी multimeter ख़राब हो जाएगा, और डीसी की जगह एसी चेक कर देंगे तब भी आपका multimeter ख़राब हो जाएगा। और भी काफ़ी फंक्शन है जहां आप वोल्टेज वगैरह चेक कर देते हैं किसी अलग-अलग पॉइंट पर, ठीक है। तो इस वजह से जो आपका multimeter जल्दी ख़राब हो जाता है। तो आप अगली बार से फ्रेंड ध्यान रखें कि आपको जो multimeter ख़राब ना हो, दिमाग को ठंडा करें, उसके बाद कोई भी काम करें। तो दोस्तों कैसी लगी वीडियो, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो हमारे वीडियो कर दे लाइक, चैनल सब्सक्राइब करके बेल के आइकन प्रेस कर दें। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत, धन्यवाद दोस्तों।